Hello and welcome everyone. आज हम डिस्कस करेंगे Intellectual Property Rights subject के नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, जो कि है treaties for IPR protection. Treaties for IPR protection में हमें क्या पढ़ना है, इससे पहले हमें जानना चाहिए कि IPR का क्या मतलब है। तो इसको आप ब्रॉडली प्रीवियस लेक्चर्स में जाकर इसका मीनिंग जो है वो समझ सकते हैं। डिफरेंट टाइप की जो Intellectual Property होती हैं, जैसे कि Industrial Property या फिर कॉपीराइट, उन जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ ट्रीटीज साइन की गई हैं, तो आज हम उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। सिलेबस के अकॉर्डिंग हमें तीन ट्रीटीज़ के बारे में पढ़ना है, जो कि है फर्स्ट है Madrid Protocol, सेकंड है Berne Convention, थर्ड है Budapest treaty. हम वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है Madrid Protocol. Madrid Protocol को समझने से पहले हमें मैड्रिड सिस्टम को समझना चाहिए। Madrid Protocol या मैड्रिड सिस्टम जो है वो मेनली Trademark से रिलेटेड है, यानी कि ये हर एक जो ट्रीटी है वो किसी ना किसी पर्टिकुलर Intellectual Property से संबंधित होगी और इनको मेनली किस पर्पज़ से बनाया जाता है, तो मेनली या एक जो कॉमन पर्पज़ होता है, अ, Intellectual Property Rights को प्रोटेक्ट करने के लिए किसी भी ट्रीटी का, वो मेन पर्पज़ यही होता है कि इंटरनेशनल या नेशनल लेवल पर Intellectual Property <clears throat> के मूवमेंट को या फिर उनके रजिस्ट्रेशन की जो प्रोसेस है उनको बहुत इजी बनाया जा सके, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा लेंदी और टाइम कंज्यूमिंग होती है। तो Madrid Protocol जो है वो मैड्रिड सिस्टम का एक पार्ट है। मैड्रिड सिस्टम के अंतर्गत दो चीज़ें आती हैं, first is Madrid Agreement and second is Madrid Protocol. Madrid Agreement जो है वो 1891 में आया था और इस प्रोटोकॉल से रिलेटेड जो, अ, ये इससे रिलेटेड जो प्रोटोकॉल है वो 1989 में कंक्लूड किया गया। जो पार्टीज Madrid Protocol या फिर मैड्रिड एग्रीमेंट में पार्ट लेती हैं, या जो हम बोल सकते हैं जो स्टेट या फिर जो ऑर्गेनाइजेशन इस मैड्रिड सिस्टम का हिस्सा बनते हैं, उन सभी को मिलाकर हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज या कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट्स। आगे आने वाले, अ, स्लाइड्स में जब कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज और कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट नाम की टर्म का यूज़ होगा तो आप इसका मतलब समझ जाना कि वो हर स्टेट, हर पार्टी, हर ऑर्गेनाइजेशन जो कि किसी भी पर्टिकुलर ट्रीटी या फिर हम बोल सकते हैं मैड्रिड सिस्टम का भाग हो, मैड्रिड सिस्टम का पार्ट हो, उसे हम बोलेंगे contracting parties. Madrid system international registration के लिए दो टाइप की ट्रीटीज़ को मार्क करता है। फर्स्ट है मैड्रिड एग्रीमेंट एंड सेकंड है Madrid Protocol. यानी कि आपको ध्यान रखना है कि Madrid Protocol जो है वो मैड्रिड सिस्टम के अंतर्गत आता है। तो मैड्रिड एग्रीमेंट जो है वो 1891 में हुआ। अब इन सारे टाइप के जो एग्रीमेंट्स हैं या जो ट्रीटीज़ हैं उनमें ध्यान देने योग्य ये है कि ऐसा नहीं है कि एक बार जो ट्रीटी बना दी गई है उसके बाद उसमें कोई चेंजमेंट नहीं होगा। समय के अनुसार अगर उनके रूल्स में कुछ परिवर्तन करने की, आ, ज़रूरत हुई तो उनमें अमेंडमेंट किया जाता है, उनमें चेंज किया जाता है। तो जो मैड्रिड एग्रीमेंट 1891 में कंक्लूड किया गया था उसको रिवाइज किया गया फर्दर 1900 एंड 1911 में। एंड इससे रिलेटेड जो प्रोटोकॉल था वो 1989 में आया। तो आपको पर्टिकुलर हर ट्रीटी, चाहे वो Berne Convention हो, चाहे वो पेरिस कन्वेंशन हो, चाहे वो Madrid protocol हो, इन सबसे रिलेटेड आपको डेट्स ध्यान में रखनी है और वो पर्टिकुलर ट्रीटी जो है वो कौन से टाइप के Intellectual Property से संबंधित है, आपको ये दो चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंटली याद रखनी है। तो जो Madrid protocol है वो 1989 में कंक्लूड किया गया। क्यों, क्यों किया गया या मैड्रिड सिस्टम को क्यों बनाया गया? ताकि Trademark की जो प्रोसेस है उसको ज़्यादा फ्लेक्सिबल बनाया जा सके, ज़्यादा कंपेटेबल बनाया जा सके डोमेस्टिक लेजिस्लेशन और कुछ कंट्रीज़ के साथ में। एक ही बार हमें जो पैट, जो एप्लीकेशन होती है उसको एक ही बार फाइल करनी पड़े और बाकी सारी कंट्रीज़, बाकी सारे स्टेट्स में वो अपने आप फाइल हो जाए। प्रोसेस जो है उसको ईजी बनाने के लिए ये जो ट्रीटी है ये साइन की गई थी। अब क्या है कि मैड्रिड एग्रीमेंट या प्रोटोकॉल, मैड्रिड एग्रीमेंट या Madrid protocol के कौन-कौन सी कंट्री या कौन-कौन सा स्टेट सदस्य बन सकते हैं, तो वो प्रत्येक स्टेट जो कि पेरिस Convention, Convention से संबंधित होता है या पेरिस कन्वेंशन में जो पार्ट ले रखा होता है वो पर्टिकुलर स्टेट मैड्रिड एग्रीमेंट या Madrid protocol में भी पार्ट ले सकता है। पेरिस कन्वेंशन क्या है? ये भी Industrial Property से संबंधित एक टाइप की ट्रीटी है। तो जो स्टेट पेरिस कन्वेंशन का पार्ट होगा वो मैड्रिड एग्रीमेंट या Madrid protocol में भी पार्ट ले सकता है। Madrid protocol के संबंध में International Registration जो है वो 10 साल के लिए होता है, यानी कि एक बार अगर आप किसी प्रॉपर्टी, किसी Intellectual Property से रिलेटेड रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो वो 10 साल के लिए इफेक्टिव रहता है। उसके बाद फर्दर उसमें या तो रिन्यू की प्रोसेस करवानी पड़ती है 10 साल के बाद में, या फिर उसमें चेंजमेंट करके वापस एप्लीकेशन आपको डिपॉजिट करवानी पड़ेगी प्रिस्क्राइब्ड फीस के साथ में। मैड्रिड सिस्टम के क्या एडवांटेजेस हैं? तो मैड्रिड सिस्टम के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, Trademark ओनर्स जो है उनको बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। ध्यान रखना कि मैड्रिड सिस्टम पूछे या Madrid protocol, मैड्रिड सिस्टम का ही Madrid protocol एक पार्ट है और ये Trademark से संबंधित है। तो Trademark के ओनर्स को मैड्रिड सिस्टम से ज़्यादा बहुत फ़ायदा है। इस सिस्टम के थ्रू ये फ़ायदा मिलता है कि नेशनल लेवल के ऊपर बहुत सारे एप्लीकेशन फॉर्म को भर के हर स्टेट में हम अपनी Intellectual Property को प्रोटेक्ट करवाएँ, उससे अच्छा है कि हम सारे स्टेट्स के लिए सिर्फ एक एप्लीकेशन में काम चला लें। तो इसका ये फ़ायदा है कि ये बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल हो जाएगा इसका यूज़ करना, और पर्टिकुलर स्टेट के लिए अलग-अलग लैंग्वेजेस में फाइल या एप्लीकेशन फॉर्म लगाना, उससे अच्छा है कि हम सिर्फ एक ही लैंग्वेज में हम एप्लीकेशन फॉर्म को लगाकर और उसको सारी जगह हमारी Intellectual Property प्रोटेक्ट हो जाए। तो ये जो है ये मैड्रिड सिस्टम और Madrid protocol के एडवांटेजेस हैं।
नेक्स्ट जो Convention आती है वो है Berne Convention, जिसे कि अडॉप्ट किया गया था 1886 में। Berne Convention जो है वो किसके लिए है? जिस टाइप से Madrid Protocol जो ट्रेडमार्क्स के लिए था, उसी टाइप से Berne Convention जो है वो कॉपीराइट इश्यूज के लिए है। वर्क्स और ऑथर्स के राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए Berne Convention उपयोग में लाया गया था। It provides creators such as authors, musicians, poets with means to control how their works are used by whom and what terms. कोई भी पर्सन Berne Convention के थ्रू अपने कॉपीराइट को प्रोटेक्ट कर सकता है कि कौन इंसान उनके द्वारा बनाए गए कंटेंट को यूज़ कर सकता है, कितना यूज़ कर सकता है और किन किन कंडीशंस के ऊपर यूज़ कर सकता है। Berne Convention में तीन टाइप, Berne Convention जो है वो तीन टाइप के प्रिंसिपल्स के ऊपर वर्क करता है, जो कि डिटरमाइन करते हैं कि कितनी उस पर्टिकुलर कॉपीराइट कंटेंट के ऊपर कितनी मिनिमम प्रोटेक्शन देनी चाहिए। तो ये सब, सब कुछ तीन बेसिक प्रिंसिपल्स के ऊपर बेस्ड होता है। ये तीन बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, आपको इन प्रिंसिपल्स के ओनली नाम ध्यान में रखने हैं। फर्स्ट है प्रिंसिपल ऑफ नेशनल ट्रीटमेंट, यानी कि किसी एक कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट में, हम कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट का मतलब पहले जान के आ चुके हैं। फर्स्ट, एक कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट में अगर कोई वर्क ओरिजिनेट हुआ है तो वो दूसरे कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट में अपने आप ही प्रोटेक्ट कर दिया जाए। सेकंड है principle of automatic protection and third है principle of independence of protection. ये तीन बेसिक प्रिंसिपल्स हैं जिनके ऊपर Berne Convention वर्क करता है। नेक्स्ट ट्रीटी जिसके बारे में हमें पढ़ना है वो है Budapest treaty. सबसे पहले तो आपको यही ध्यान में रखना है कि Budapest treaty जो है वो क्यों बनाई गई है। तो Budapest treaty जो है वो जनरली माइक्रो ऑर्गेनिज्म के डिपोजिशन के ऊपर बेस्ड है। Budapest treaty को Budapest treaty नाम इसलिए दिया गया क्योंकि ये ट्रीटी जो है वो जिस जगह पे साइन हुई थी वहाँ का नाम था Budapest, तो उस जगह के नाम पे इसका नाम रखा है Budapest treaty. और इसका मेन फीचर है कि ये कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट को अलाउ करता है किसी भी डिफरेंट टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म को डिपॉजिट करने में, क्योंकि क्या होता है जो भी डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनकी डिफरेंट जो जनरेशन्स हैं या अपकमिंग जो जनरेशन्स हैं उनको मेंटेन करना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है एक बाहर के एनवायरनमेंट में। तो जिस भी पर्सन ने उसकी डिस्कवरी की है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की, उसे इंटरनेशनल डिपॉजिटरी अथॉरिटी यानी कि I D A जिसे शॉर्ट में बोलते हैं, वहाँ पर उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म के स्ट्रेन को डिपॉजिट कराना होता है कि ये न्यू टाइप का स्ट्रेन है या फिर ये पहले से एग्जिस्ट करता है ये स्ट्रेन। तो the Budapest treaty जो है वो Budapest में 28 अप्रैल 1977 में साइन की गई थी और बाद में इसमें चेंजेस किए गए 26 सितंबर 1980 में। लेकिन India जो कंट्री है वो इसका पार्ट बनी थी दिसंबर 17 2001 में। ये एक International Convention था जिसे कि ऑफिशियली अप्रूव किया, ऑफिशियली अप्रूव कर दिया गया था पेटेंट के थ्रू, यानी कि डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो स्ट्रेन्स हैं जो से पर्टिकुलर किसी ने डिस्कवरी की होगी तो उसके पेटेंट के लिए इस Budapest treaty को साइन किया गया था ताकि उस पर्टिकुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म के स्ट्रेन का पेटेंट हो सके। क्योंकि जैसा हमने पहले डिस्कस किया था, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म की बहुत सारी रिप्रोड्यूसिंग जो जनरेशन्स होती हैं उनका डिस्क्रिप्शन रखना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो पेटेंट के स्पेसिफिकेशन के लिए हमें ये इंश्योर करना चाहिए कि हम पूरा आ, सही तरीके से कल्चर का कलेक्शन कर रहे हैं, उसका पर्टिकुलर टेस्टिंग करवा के एग्जामिनिंग कर रहे हैं, और अगर ये एग्जामिन करके पता लगा कि ऐसा बायोलॉजिकल मटेरियल जो कि किसी पर्सन ने डिस्कवर किया है वो पहले से ही अवेलेबल है, तो उसे वापस से डिपॉजिट करवाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। Budapest treaty के क्या एडवांटेजेस हैं कि पेटेंट की जो प्रोसेस है उसको सिंप्लीफाई किया जाए। हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि सारी जो ट्रीटीज़ हैं उनका मेन पर्पज़ यही होता है कि जो पूरी जो प्रोसेस होती है उसको सिंप्लीफाई करना, कॉस्ट को रिड्यूस करना, क्योंकि किसी भी Intellectual Property से रिलेटेड प्रोटेक्शन के लिए एक बहुत ज़्यादा लेंदी प्रोसेस हो जाता है और उस पर्टिकुलर पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा ये कॉस्टली हो जाता है कि उसको बार-बार हर एप्लीकेशन, हर जगह पे एप्लीकेशन फाइल करने के लिए उसे डिफरेंट प्रिस्क्राइब्ड फीस देनी पड़ती है, तो उनसे बचने के लिए ये ट्रीटी साइन की गई है। तो Budapest treaty में के कारण सिंप्लीफिकेशन हो जाता है पेटेंट की प्रोसीजर का और कॉस्ट रिडक्शन हो जाता है। इसके अलावा बायोटेक्नोलॉजी के फील्ड में ये डिफरेंट टाइप के रिस्क को भी प्रिवेंट करने में हेल्प करता है।